India TV crime alert.
Film निर्देशक सतीश कौशिक की मौत में उस वक्त नया ट्विस्ट आया जब विकास मालू की पत्नी ने कई गंभीर आरोप लगाए, ये दावा किया कि उनकी मौत के पीछे विकास मालू का हाथ है। हमारे साथ बात करने के लिए विकास मालू हैं। विकास मालू के बारे में आपको बता दें कि ये उसी फार्म हाउस के मालिक हैं जहां पर होली के दिन सतीश कौशिक पहुंचे थे और उसके बाद उनकी मौत हो गई थी। विकास जी, कैसे मौत हुई सतीश कौशिक?
सतीश जी की हार्ट अटैक से मौत हुई थी। उनको पहले वो यहाँ पर आए थे, होली का हम लोगों ने मिलन रखा हुआ था, वो प- करके पाँच चार पाँच बजे तक पार्टी चली हमारी। उसके बाद रात को उनकी थोड़ी तबीयत बिगड़ी, जब उनके साथ उनका जो मैनेजर संतोष है वो उनको हॉस्पिटल लेके गया था। वहाँ पे पूरी तरह वो हॉस्पिटल पहुँच नहीं पाए और आधे रास्ते में ही मतलब हॉस्पिटल के गेट के बाहर ही उनका हार्ट कोलैप्स कर गया।
ये बताइए कि जो आरोप लग रहे हैं कि आपके फार्म हाउस से कुछ दवाइयाँ मिलने की बात आ रही है और उनकी मौत के पीछे आपका हाथ होने के, के जो आरोप आप लग रहे हैं आपकी पत्नी के द्वारा लगा,
वो तो मैं खाली मेरी पत्नी ही लगा रही है ना आरोप। और जो उन्होंने जो दवाई ली थी वो उन्हीं के आदमी ने दी थी, डाइजिन जो वो लेते थे एसिडिटी के लिए, तो वही दवाई मिली है। और बीपी की थी उनकी, जिसके वो पहले से ही पेशेंट थे, वो रूटीन अपनी वो दवाइयाँ ले रहे हैं, और तो कोई दवाई मिली नहीं।
पत्नी का दावा है कि आपके बेटे का जो जन्मदिन था दुबई में मनाया गया, वहां पर जो पार्टी रखी गई वहां पर अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम का बेटा हसन वहां पर वहां पर था, अनस वहां पर था। इसके अलावा उनका जो उसका जो राइट हैंड है मुस्तफ़ा वो वहां पर था। और आप लोगों की जो है सतीश आपकी जो है सतीश कौशिक से हॉट टॉक भी हुई थी पंद्रह करोड़ रुपए के लेन देन को।
कोई ऐसी कोई मेरा उनके साथ ना तो कोई अनस से मेरा अनस तो कोई आप दाऊद के बेटे का नाम आप ढूंढ लो, अनस वो उनका बेटा नहीं है।
पहले अनस और उस वाले पे जवाब दे दीजिए, कौन है ये अनस? मैं आपको फोटो दिखाऊं तो आप बता देंगे वो कौन है?
हाँ मैं बस हाँ
हाँ, ये देखिए मेरे पास आ, फोटो है, मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ कि ये बताइए ये कौन है जिसको अनस होने का दावा आपकी पत्नी की तरफ से किया जा रहा है। ये शख्स कौन है ये?
ये अनस है, ये गुजरात का है, ये, ये दुबई के अंदर अपना एक व्यापारी है, खुद अपना काम करता है, बिजनेसमैन है वहाँ पर, ये वो है।
हाँ, ये कौन है? हाँ, हाँ,
और इसके फादर का नाम है मोहम्मद फारूक मार्फतिया।
जी। तो ये दाऊद का बेटा होने की जो बात की दावा है,
ये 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 जो बात कह रही है वो गलत है एकदम।
उनका ये भी कहना है आपकी पत्नी का कि पंद्रह करोड़ रुपए जो है वो सतीश कौशिक से आपने लिए थे, दुबई में जो है उन्होंने वो वापस मांगने की बात की तो आपने उन्हें जो है आ, मना किया, कुछ हॉट टॉक भी हुआ। उसके बाद आपने कहा कि बड़ी रकम है, मैं आपको कैश में हिंदुस्तान में दे दूंगा। उसके बाद जब उनकी आपकी पत्नी का ये कहना है कि आ, उन्होंने आपसे पूछा कि ये क्या विवाद है, तो आपने कहा मेरे पंद्रह ये पंद्रह करोड़ रुपए मांग रहे, मैंने लिए थे, लेकिन अब मेरे कोविड में वो डूब गए हैं, मैं बिल्कुल नहीं दूंगा। और इसको ठीक सबक भी सका।
मेरा कोई ये जो चीज़ जो बात बोली जा रही है तो उनका परिवार भी बता सकता है कि मैंने उन्होंने मेरे को पंद्रह करोड़ कभी दिए भी थे क्या? और वो अगर ये जो बात कह रही है तो उसके पास क्या है सबूत है?
किसी तरह का कोई लेन देन कभी नहीं हुआ।
किसी हमारा कोई लेन देन नहीं है, ना कोई हमारा उनके साथ कभी बिजनेस है, खाली हमारा तीस साल का रिलेशन रहा है।
उनका ये कहना है कि आप जो है तीन तीन देशों के पासपोर्ट होल्ड करते हैं, जिनमें से एक हिंदुस्तान का है जो कि आपने सरेंडर किया हुआ।
हिंदुस्तान का मेरा पासपोर्ट सरेंडर है, मेरे पास मेरे पास एक ही पासपोर्ट है,
बाकी कितने पासपोर्ट? हाँ, उनका कहना दो और देशों के भी।
मेरे पास किसी और जगह का पासपोर्ट है ही नहीं।
हाँ, ये रेप वाला मामला क्या है पूरा?
वो तो उसने अपना इल्ज़ाम लगाया है,
उसने झूठे इल्ज़ाम पैसे के लिए केवल किया और कुछ नहीं।
वो मेरे वकील बताएंगे आपको, आप उनसे आप पूछ लीजिए।
आप लोगों की तरफ से भी जो है एक एफआईआर हुई है जो पॉस्को में, जी वो क्या है?
वो दो एफ आई आर है, एक उस पाँच सौ छब्बीस जो सानवी के ऊपर है, सानवी के ऊपर है, और एक पोस्को की है। हाँ,
तो ये क्या आरोप क्या है इसमें आप दोनों के?
वो अभी मैटर चूँकि इन्वेस्टिगेशन है और सब जुडिस है, इसीलिए उस पर हम अभी ज़्यादा कुछ नहीं बता सकते।
नहीं तो आरोप तो आपने लगाया ना जरा, आरोप तो ऑलरेडी एफआईआर में है।
एफआईआर में है ना, तो मैटर अभी सब अंडर इन्वेस्टिगेशन है और मैटर कुछ एप्लीकेशन जो है वो कोर्ट में भी हमारे पेंडिंग है, इसीलिए उस केस के बाबत अभी हम कुछ नहीं बता सकते।
पत्नी से आपका क्या विवाद हुआ? कब तक, कब आप लोगों की शादी हुई? सर एक सेकंड, आप लोगों की कब शादी हुई थी, कब तक आप साथ रहे, उसके बाद अलग हुए, तो वो क्या कारण?
दो हज़ार उन्नीस मार्च के अंदर शादी हुई थी। उसके बाद ये अभी लास्ट छः महीने में जब उसने मेरे से अपने धंधे के लिए पैसे मांगे, वो मैंने मना कर दिए।
किस काम के लिए पैसे?
वो अपना कोई बिजनेस करना चाहती थी इंडिया में, तो हम लोग रहते थे दुबई में। मैंने कहा ये धंधा जब हम दुबई रह रहे हैं तो इंडिया में कौन संभालेगा, तो वो मैंने मना कर दिया और वो वाइबल भी नहीं था। तो उसके चक्कर में ये सारा पूरा विवाद बना है।
पूरा विवाद। तो जो आरोप आपकी पत्नी लगा रही है, आप ये कह रहे हैं बिल्कुल गलत है, कोई विवाद नहीं है, कोई पंद्रह करोड़ की बात।
कोई पंद्रह करोड़ की बात नहीं है, और ये जितने भी विवाद उसने जो जो मेरे पे जो इल्ज़ाम लगा रही है ये सारे गलत है और बेबुनियाद है। और पुलिस इन्वेस्टिगेशन जब करेंगी, पुलिस बुलाएगी, तब मैं उस इन्वेस्टिगेशन को मैं ज्वाइन करूँगा।
और जो वो कह रही हैं कि बार बार कि विकास मालू को जो है कार्रवाई होनी चाहिए, वो देश छोड़कर जा सकते हैं, उन पर दो और देशों के भी पासपोर्ट।
तो मैं तो यहीं पर हूँ, कहाँ हूँ?
पासपोर्ट मेरा अभी वहाँ पर है, तो मैं बिना पासपोर्ट के मैं बाहर कैसे जाऊँगा?
तो ये विकास मालू हैं जिन पर कई तरह के आरोप लगा रही हैं उनकी पत्नी। फिलहाल पुलिस जो है वो निर्देशक सतीश कौशिक की मौत के मामले में जांच में जुटी हुई है। हालांकि पुलिस की तरफ से ये भी कहा गया कि जो मौत है वो हार्ट अटैक से हुई। विसरा सैंपल जो है वो प्रिजर्व करके रखे गए हैं, जिनकी रिपोर्ट आनी बाकी है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। कैमरामैन राहुल ध्यानी के साथ Kumar Sonu, India TV, Delhi.
Crime की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए India TV crime alert channel YouTube पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें। सावधान रहें, सुरक्षित रहें, देखते रहें India TV crime alert.